अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे। आज जी हम बनाने लगे हैं बहुत ही मज़ेदार chana chaat, झटपट बनकर तैयार हो जाती है और बहुत ही मज़े की खट्टी खट्टी सी ये चाट बनती है। अगर आप डेली रूटीन वाली दही वाली चाट या इस तरह की पकौड़ियाँ खा खा के अब तंग आ चुके हुए हैं तो ये रेसिपी परफेक्ट होने वाली है। बहुत आसान है, स्टार्ट करते हैं रेसिपी को। एक कप चने हैं जिनको रात को मैंने भिगो के रख दिया था। अच्छी तरह से इनको टाइम देना भीगने का, तो ये बहुत आराम से गल जाते हैं, ठीक है। तो पूरी रात भिगो के इसको भी मैंने थोड़ा सा नमक डाल के हार्डली फिफ्टीन मिनट्स लगे थे, बॉईल कर लिया था, सोडा नहीं लगाया था। दो मीडियम साइज़ के आलू हैं जिनको बॉईल कर लिया है, साथ ही हाफ़ क्यूकम्बर है, खीरा, हाफ़ टमाटर, जो सी भी वेजिटेबल्स आपको अच्छी लगती हैं आप इसके अंदर डाल सकते हो। इवन आप कॉर्न भी इसमें डाल सकते हो, मशरूम्स भी डाल सकते हो, ऑलिव्स डाल सकते हो, जो उन सी भी वेजिटेबल्स आपके पास अवेलेबल हैं। मैंने इसमें कैबेज डाली है, टमाटर डाला है, खीरा डाला है, प्याज डाला है, हरी मिर्चें हैं, साथ में धनिया और पुदीना अच्छी गुड क्वांटिटी में इसमें जाएगा। ये ऊपर से दोनों मैंने मिक्स करके काटे हुए थे तो वो मैंने इसके ऊपर स्प्रिंकल कर दिए हैं। अच्छा जी, अब इसमें शामिल करेंगे हम दो लेमन का रस, यानी कि प्रॉपरली पल्प के साथ, अलहदा से सिर्फ जूस ऐड नहीं करेंगे, इसके अंदर पल्प भी जाएगा, उतना ही मज़े का खट्टा खट्टा सा बनेगा। अगर आप चाहो आप इसके अंदर इमली भी ऐड कर सकते हो तो वो तो और भी ज़्यादा मज़े का हो जाएगा। ये चीज़ साथ ही मैंने शामिल कर दिया है हाफ़ टी स्पून नमक, हाफ़ टी स्पून कुटी हुई काली मिर्च, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा, हाफ़ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च और हाफ़ टी स्पून काला नमक। अच्छा जी, अगर आप चाहो तो आप इसके अंदर चाट मसाला भी शामिल कर सकते हो। मैंने इसमें ऐड कर दिया है एक टीस्पून भर के सफ़ेद तिल का। इसका बहुत यूनिक सा फ्लेवर आता है इसके अंदर, साथ में थोड़ा सा क्रंच भी आ जाता है, वो बहुत मज़े का लगता है। अच्छा जी, इसको अच्छी तरह से हम कर देंगे मिक्स। और अगर आप बनाना चाहते हैं घर में खस्ता समोसे, केक रस, बगैर अवन के पिज़्ज़ा, पकौड़ा प्लेटर, इमली की चटनी या नान खताई, बहुत सी रेसिपीज़ हैं जो ऑलरेडी चैनल पर अपलोडेड है, मैं उनको आई बटन में लिंक कर दूँगी, डिस्क्रिप्शन में मैंशन कर दूँगी। इसके अलावा आप प्लेलिस्ट पे जाके चेक कर सकते हो, वहाँ पे भी रमज़ान रेसिपीज़ के नाम से बहुत सी रेसिपीज़ हैं जो ऑलरेडी चैनल पे अप हैं। इसके अलावा बेकिंग कर सकते हो पतीले के अंदर बगैर अवन के, उसकी भी बहुत सी रेसिपीज़ हैं, ज़रूर चेकआउट कर लेना। ये जी हमारी मज़ेदार खट्टी सी चाट हो चुकी है बन के तैयार। इसको जब सर्व करना है तो उसके ऊपर फिर से हम सफ़ेद तिल स्प्रिंकल कर देंगे, बहुत अच्छे लगते हैं देखने में। अगर आप चाहते हो आप इसके अंदर मूँगफली भी ऐड कर सकते हो, उसका भी बहुत मज़े का फ्लेवर आता है। ये थी जी आज की बहुत आसान और बहुत झटपट रेसिपी। उम्मीद करती हूँ पसंद आई होगी। पसंद आई है तो मस्त लाइक कर दें, कोई भी प्यारा सा कमेंट कर दें, कुछ पूछना है तो पूछ लें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।